राधे कृष्ण राधे कृष्ण। वैसे तो साल भर में 24 एकादशियाँ होती है, लेकिन अधिक मास या मल मास पड़ने के कारण एकादशियों की तिथियाँ बढ़कर 26 हो जाती हैं। परमा एकादशी साल 2023 में अधिक मास की अंतिम एकादशी है। अंतिम मौका है अधिक मास में आप सबको दीपदान, पूजन और भगवान को स्मरण करने का बहुत ही खास समय है। तो एक बार आप ये सारी चीज़ें ज़रूर करें। कब है परमा एकादशी? भगवान विष्णु को समर्पित एकादशी व्रत 12 अगस्त 2023 शनिवार को रखा जाएगा। इस समय अधिक मास चल रहा है। 12 अगस्त को अधिक मास की दूसरी एकादशी है। इसे कमला एकादशी या पुरुषोत्तमी एकादशी भी कहते हैं। इस दिन श्री हरि की पूजन करने से दुर्लभ सिद्धियाँ प्राप्त होती हैं। व्रत को करने वाले के भगवान विष्णु प्रसन्न होकर परमा एकादशी व्रत का फल अश्वमेघ यज्ञ के समान बनाया गया है। तो आप सबको पूजा कैसे करनी है इसका वीडियो पहले मैंने आप सबके लिए चैनल पर शेयर कर दिया, फिर भी और स्क्रीन पर पीछे आप सबको वीडियो दिखता जा रहा है कि पूजा आपको कैसे करनी है। अधिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि 11 अगस्त 2023 शुक्रवार को सुबह पाँच बजकर छः मिनट पर आरंभ होगी और 12 अगस्त 2023 को सुबह छः बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त होगी। और पूजन आपको कब करना है? पूजा का शुभ मुहूर्त परमा एकादशी का उत्तम समय सात बजकर अट्ठाईस मिनट से नौ बजकर सात मिनट पर है बारह अगस्त के दिन। इसका पारण कब करना है? परमा एकादशी व्रत का पारण तेरह अगस्त 2023 को रविवार को किया जाएगा। व्रत का पारण का समय सुबह पाँच बजकर उनचास मिनट से आठ बजकर उन्नीस मिनट के बीच होगा। एकादशी का क्या महत्व है, क्यों रखा जाता है इसका व्रत? अधिक मास की परमा एकादशी का व्रत करने से भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। श्री हरि की कृपा से जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। एकादशी व्रत को कठिन व्रतों में से एक माना जाता है। कई लोग इस व्रत को निर्जला भी रखते हैं। आपको इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु और धन की देवी माँ लक्ष्मी की पूजा फल, फूल, धूप, दीप, अक्षत, चंदन, दुर्वा आदि से करनी चाहिए। पूजा के समय विष्णु चालीसा या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, आरती करें और कथा अवश्य सुनें। इस दिन हो सके तो निर्जला उपवास रखें। संध्या के समय आरती कर फलाहार करें। अगले दिन यानी द्वादशी के दिन पूजा के पश्चात दान ब्राह्मणों को भोजन करा के ही पारण करना चाहिए और व्रत खोलना चाहिए। इस विधि से आप सबको भगवान विष्णु का पूजन करना चाहिए। और इस देखिए आप सब, मैं पूरी विधिवत पूजन आप सबको दिखा रही हूँ। मैंने आपको ये शॉर्टकट में बताया है, वैसे आपको विधिवत पूजन करना चाहिए। अगर आप व्रत रखते हो तो विधिवत पूजन करें, पारण करें, व्रतों के नियम का पालन करें। लेकिन अगर केवल आप पूजन कर रहे हैं तो पूजन आप आधा, जैसे आप घर पर प्रतिदिन करते हो वैसे ही कर सकते हो। माता।
लक्ष्मी जी, गणेश जी की जो भी आपके पास फ़ोटो मूर्ति उनका पूजन कर दे और भगवान विष्णु की फ़ोटो या मूर्ति है उनका अच्छे से विधिवत पूजन करें, फूल फल चढ़ा दीजिए, उनके ऊपर उनके सामने दीप प्रज्वलित कर दे, धूप धूप दीप लगा दीजिए, बस ऐसे साधारण तरीके से। और आप चाहे तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर लीजिए, इतना कर सकते हैं अगर आप व्रत नहीं रखते हैं। अगर व्रत रखते हैं तो आप विधिवत पूजन करें, ज़्यादा उचित माना जाएगा। अब आपको मैं व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। तो कथा सुनने से पहले हाथ में थोड़ा सा पुष्प और थोड़ा सा तिल ले लीजिए, उसके बाद ही कथा का श्रवण करें। बोलिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। कापिल्य नगरी में सुमेधा नाम का एक अत्यंत धर्मात्मा ब्राह्मण रहता था। उसकी स्त्री अत्यंत पवित्र और पतिव्रता थी। किसी पूर्व पाप के कारण वह दंपति अत्यंत दरिद्र का जीवन व्यतीत कर रहे थे। ब्राह्मण को भिक्षा मांगने पर भी भिक्षा न मिलती। उस ब्राह्मण की पत्नी वस्त्रों से रहित होते हुए भी अपने पति की सेवा करती, अतिथि को अन्न देकर स्वयं भूखी रह जाती। पति से कभी किसी चीज की मांग न करती। दोनों पति पत्नी घोर निर्धनता का जीवन व्यतीत कर रहे थे। एक दिन ब्राह्मण अपनी स्त्री से बोला, हे प्रिय, जब मैं धनवानों से धन की याचना करता हूँ तो वह मुझे मना कर देते हैं। गृहस्थी धन के बिना नहीं चलती है। यदि तुम्हारी सहमति हो तो परदेश जाकर कुछ काम करूँ। विद्वानों ने कर्म की प्रशंसा की है। ब्राह्मण की पत्नी ने विनीत भाव से कहा, हे स्वामी, आपकी दासी, पति अच्छा और बुरा जो कुछ भी कहे पत्नी को वह करना चाहिए। मनुष्य को पूर्व जन्म में किए कर्मों का फल मिलता है। सुमेरु पर्वत पर रहते हुए भी मनुष्य को बिना भाग्य के स्वर्ण नहीं मिलता है। पूर्व जन्म में जो मनुष्य विद्या और भूमि दान करते हैं उन्हें अगले जन्म में विद्या और भूमि की प्राप्ति होती है। ईश्वर ने भाग्य में जो कुछ लिखा है उसे टाला नहीं जा सकता है। यदि कोई मनुष्य दान नहीं करता है तो प्रभु उसे केवल अन्न ही देते हैं। इसलिए आपको इसके स्थान पर रहना चाहिए, क्योंकि मैं आपको बिछे हुए नहीं रह सकती, सह सकती। पति बिना स्त्री की माता पिता भाई ससुर संबंधी आदि सभी निंदा करते हैं। इसलिए हे स्वामी, कृपा कर आप कहीं ना जाएं। जो भाग्य में होगा वो वहीं प्राप्त होगा। स्त्री की सलाह मानकर ब्राह्मण परदेश नहीं गया। इस पर समय बीतता रहा। एक बार कौंडिन्य ऋषि वहां पहुंचे। ऋषि को देखकर ब्राह्मण सुमेधा और उसकी स्त्री ने उन्हें प्रणाम कर बोला, आज हम धन्य हैं, आपके दर्शन हुए। ऋषि को उन्होंने आसन और भोजन दिया। भोजन के बाद पतिव्रता ब्राह्मणी ने कहा, हे ऋषिवर, कृपा कर आप मुझे दरिद्रता का नाश करने की, की विधि बताइए। मैंने अपने पति को परदेश में जाकर धन कमाने से रोका है। मेरे भाग्य से आप आ जाएं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप मेरी दरिद्रता शीघ्र नष्ट कर देंगे। अतः आप हमारी दरिद्रता को नष्ट करने की कोई उपाय बताएं।
ब्राह्मणी की बात सुन कौंडिन्य ऋषि बोले, हे ब्राह्मणी, मलमास की कृष्ण पक्ष की परमा एकादशी के व्रत के सभी पाप और दुख और दरिद्रता नष्ट हो जाती है। जो मनुष्य को इस व्रत को करता है वह धनवान होता है। व्रत में नृत्य गायन आदि सहित रात्रि जागरण करना चाहिए। ये एकादशी धन वैभव को देने वाली होती, पापों को नाश करने वाली होती है, बहुत ही उत्तम मानी जाती। धनाधिपति कुबेर भी इस एकादशी का व्रत का पालन करते हैं, जिससे प्रसन्न हो भगवान भोलेनाथ ने उन्हें धनाध्यक्ष का पद भी दिया है। इस व्रत से प्रभाव से सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र को पुत्र, स्त्री और राज्य की प्राप्ति हुई है। कौंडिन्य ऋषि ने उन्हें एकादशी के व्रत का समस्त विधान कह सुनाया। ऋषि ने कहा, हे ब्राह्मणी, पंचरात्रि व्रत इससे भी ज़्यादा उत्तम है। परमा एकादशी के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त होकर विधान पूर्वक पंचरात्रि व्रत आरंभ करना चाहिए। जो मनुष्य पाँच दिन तक निर्जल व्रत करते हैं, माँ पिता और स्त्री से स्वर्ग लोक को जाते हैं। मनुष्य पाँच दिन तक संध्या को भोजन करते हैं, स्वर्ग को जाते हैं। जो मनुष्य स्नान करके पांच दिनों तक ब्राह्मणों को भोजन कराते हुए समस्त संसार को भोजन कराने का फल प्राप्त करते हैं। जो मनुष्य इस व्रत में अश्वदान करते हैं, तीनों लोगों को दान करने का फल मिलता है। जो मनुष्य उत्तम ब्राह्मण को तिल का दान करते हुए तिल की संख्या के बराबर वर्षों तक विष्णु लोक में वास करते हैं। जो मनुष्य घी का पात्र दान करते हैं, सूर्यलोक को जाते हैं। जो मनुष्य पांच दिन तक ब्रह्मचर्य पूर्वक रहते हैं, देवांगनाओं के साथ स्वर्ग को जाते हैं। ब्राह्मणी, तुम अपने पति की इस तरह व्रत को धारण करो, इससे तुम्हें अवश्य सिद्धि की प्राप्ति होगी और स्वर्ग की प्राप्ति होगी। ऋषि के वचन को सुनकर ब्राह्मण और उसकी स्त्री ने परमा एकादशी का पांच दिन तक व्रत किया। पूर्व होने पर ब्राह्मण की स्त्री ने राजकुमार को अपने यहाँ आते देखा। राजकुमार ने ब्राह्मणी की प्रेरणा से एक उत्तम घर, जो कि सब वस्तुओं से परिपूर्ण था, उन्हें रहने के लिए दिया। राजकुमार ने आजीविका के लिए एक गांव दिया। इस प्रकार ब्राह्मण और उसकी स्त्री की गरीबी दूर हो गई और पृथ्वी पर काफी वर्षों तक सुख भोगने के पश्चात वे पति पत्नी विष्णु लोक के उत्तम लोक को प्रस्थान करें। इस प्रकार से जो कोई भी इस एकादशी के दिन पांच दिनों तक व्रत को करता है, नियमों का पालन करता है, वे समस्त दुखों का नष्ट नाश होता है और अंत में उत्तम लोक की प्राप्ति होती है और वो विष्णु लोक को प्राप्त करता है। तो आप सबको मैंने एकादशी कब है, कब आपको व्रत रखना है, कब पूजन करना है, व्रत की पूजा विधि नियम क्या है, क्या महत्व है और व्रत की कथा क्या सुनाई। अगर आप सबको वीडियो पसंद आए तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको प्राप्त होती रहे। आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टा की आईडी स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगी। एकादशी का व्रत कैसे करना है उसका वीडियो पहले ही चैनल पर अपलोड कर दिया है, देख लीजिएगा। और ऐसे ही मेरे चैनल पर जुड़े रहिए। यहाँ पर मैं आप सबको पूजा पाठ से जुड़ी हुई वीडियो लेकर के आती हूँ, कोई भी व्रत त्यौहार है उनसे जुड़ी हुई सारी जानकारी लेकर के आती हूँ। तो इस तरह से आपको परमा एकादशी का व्रत 12 अगस्त शनिवार के दिन करना है और उसका पारण 13 अगस्त के दिन करना है। किन किन सामग्रियों की आवश्यकता होगी ये सारी चीज़ें मैंने बता दी है।